हेलो दोस्तों, मेरे व्हाट्सअप पे आज एक ऑफर लेटर आया हुआ है। चलते हैं इस ऑफर लेटर को हम ओपन करते हैं और चेक करते हैं कि क्या ये ऑफर लेटर सही है या गलत है। किसी भाई ने मेरे पास भेजा है, चलते हैं इस भाई को चेक करके हम बता ही देते हैं। तो डाउनलोड करते हैं ऑफर लेटर को, यहाँ से ओपन करते हैं। ओपन करने के बाद आपके सामने ऑफर लेटर ओपन हो चुका है। ऑफर लेटर को एक बार अच्छे से पढ़ ले, देख ले कि कौन से कंपनी का ऑफर लेटर है, स्टाम्प लगा हुआ है, यहाँ पर साइन है, यहाँ पे बार कोड, क्यू आर कोड, सारी चीज़ है। तो दोस्तों इस ऑफर लेटर को कैसे हम चेक करें? सबसे पहले आपको यहाँ पे कंपनी का नाम देखना होगा, कौन सी कंपनी का ऑफर लेटर आपके पास मिला हुआ है। आप लोग देख सकते हैं कंपनी का नाम जो भी है यहाँ पे लिखा हुआ अरबी और इंग्लिश में दोनों में है। उसके बाद आपको यहाँ पे बारकोड दिखाई देता होगा नीचे। दोस्तों यहाँ पे देख सकते हैं बारकोड के नीचे आपको यहाँ पे कैंडिडेट नेम, जो का जिसका भी ऑफर लेटर, उसका नाम, पासपोर्ट नंबर, उसका ट्रेड, उसका सैलरी कितना लगा हुआ है, सारे चीज़ यहाँ पे दिखाई दे रहा है। मैंने यहाँ पे एक गलती देखा दोस्तों, यहाँ पे जो नाम लिखा है कमर इकबाल लिखा है, लेकिन अरबी में नाम कमर इकबाल लिखा ही नहीं है, यहाँ पे किस कुछ और लिख दिया है। उसके नीचे आप लोग यहाँ पे देखेंगे पासपोर्ट नंबर, पासपोर्ट नंबर यहाँ से के से स्टार्ट है, के, उसके बाद कुछ नंबर है। उसके बाद जब अरबी में देखें तो यहाँ पे के के जगह पर ब है। तो यहाँ पे सबसे पहले मैं यहाँ पे गलती मेरा ये पकड़ा कि ये जो अरबी में जो नाम है वो गलत है, सही है। दूसरी चीज़ में यहाँ पे देखिए दोस्तों, जो भी अरब मुल्क है वहाँ पे फ्राइडे के दिन छुट्टी मिलता है, लेकिन यहाँ पे ऑफर लेटर में लिखा हुआ है संडे ऑफ। मुझे नहीं लगता है दोस्तों कि कोई भी अरब मुल्क में संडे का ऑफ होता होगा, लेकिन मैं भी अरब मुल्क में रहता हूँ लास्ट सेवन ईयर से, लेकिन मैं देखता हूँ कि हर फ्राइडे को यहाँ पे छुट्टी मिलता है। चलिए छोड़िए इसका भी बात, चलते हैं फिर थोड़ा सा और नीचे आते हैं। सब चीज़ यहाँ पे स्टेप बाय स्टेप यहाँ पे देख लेते हैं, आप लोग देख लीजिएगा। मैं पूरा अगर बताऊँ तो बहुत टाइम लग सकता है, वीडियो बहुत बड़ा लंबा हो सकता है। यहाँ पे खूब अच्छे तरह से इस कंपनी का स्टैंप लगा दिया गया है और सिग्नेचर भी कर दिया जाता है। सिग्नेचर तो आपको लगता है कोई भी ऐसा घसेट देगा, लगेगा हाँ सिग्नेचर हो गया। स्टैम्प तो कोई भी आदमी बनवा लेता है कहीं पर भी जा करके, अगर फ्रॉड ही काम करना है तो। लेकिन फ्रॉड काम नहीं करना चाहिए, बचना चाहिए वो सबसे जाली कामों से। यहाँ पे देख सकते हैं स्टैंप लगाया गया, मुहर लगाया गया है। और थोड़ा सा और नीचे आएंगे तो आपको यहाँ पे कंपनी का ईमेल आईडी दिखाई देगा, कंपनी का वेबसाइट दिखाई देगा। दोस्तों मैंने कोशिश किया कंपनी का वेबसाइट को ओपन करने के लिए, लेकिन कंपनी का वेबसाइट ओपन नहीं हो रहा है। उसके बाद मैंने कोशिश किया कि कंपनी का नाम सर्च करूँ गूगल पे आ रहा है या नहीं आ रहा है। तो दोस्तों मैंने जब भी सर्च किया गूगल पे तो कंपनी का नाम भी गूगल पे शो नहीं कर रहा है। मैंने कोशिश किया कि गूगल से सर्च करके उसका डिटेल्स निकालें और देखें, लेकिन इस पर कुछ शो नहीं कर रहा है। तो कैसे समझ में आए कि ऑफर लेटर सही है? नीचे आएंगे थोड़ा सा तो यहाँ पे एक बार कोड दिखाई देगा, क्यू आर कोड है, सॉरी क्यू आर कोड दिखाई देगा। इस क्यू आर कोड को हम स्कैन करते हैं। ऐसे तो क्यू आर कोड तो दो मिनट में बन जाता है, लेकिन मैं आपको स्कैन करता हूँ। सबसे पहले यहाँ पे एक एप्लीकेशन है, इस एप्लीकेशन के माध्यम से मैं इस क्यू आर कोड को स्कैन कर रहा हूँ। आपके सामने देखिए मेरा लैपटॉप है यहाँ पे।
और मैं अभी मैं इस क्यूआर कोड को सामने जैसे लेकर आऊँगा तो ऑटोमेटिक ये स्कैन कर लेगा। इस एप्लीकेशन का डिटेल्स मैं आपको बता दूंगा। आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं ये क्यूआर कोड को मैं स्कैन किया और क्यूआर कोड को स्कैन करने के बाद आपके सामने इसका डिटेल्स ओपन हो जाता है। आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं कंपनी का नाम कुछ और यहाँ पे दिखाई देने लगा, वहाँ पे ऑफर लेटर पे कुछ और नाम है, यहाँ पे स्पेलिंग के मिस्टेक है। तो जल्दीबाजी में जो भी काम करते हैं ना वो गलत कर ही देते हैं। आप लोग देख सकते हैं कैमर इकबाल होगा, वहाँ पे कमर इकबाल था, ठीक है ना। तो यहाँ पे देख सकते हैं आप लोग, लेकिन ऐसे गलती कर लेते हैं। इस एप्लीकेशन से माध्यम से आप क्यूआर कोड खुद दो मिनट में बना भी सकते हैं। यहाँ प्लस वाले ऑप्शन पे जाके क्लिक करेंगे ना, बगल में यहाँ पे स्कैन के बगल में लिखा है प्लस, यहाँ पर प्लस पे क्लिक कीजिएगा तो यहाँ पे जो भी आप लिखना चाहते हैं लिख करके आप अपना क्यूआर कोड खुद जनरेट कर सकते हैं। फॉर एग्जांपल के तौर पे आपको हम बता ही देते हैं। यहाँ पे दोस्तों लिखिए जो भी आपका नाम है, आप अपना नाम यहाँ पे लिख सकते हैं या किसी दूसरे का भी नाम लिख सकते हैं। मैंने यहाँ पे शाहरुख लिख दिया, इनका डेजिग्नेशन जो भी है इंजीनियर लिख दिया। यहाँ पे इंजीनियर लिख देने के बाद इनका सैलरी मैं बता देता हूँ, यहाँ पे पाँच हज़ार दिरहम कर दो। जितना सैलरी लिखना ही है, जब गलत ही बनाना है तो लिख ही दो, ठीक है ना दोस्तों। तो मैंने यहाँ पे पाँच हज़ार दिरहम कर दिया। उसके नीचे मैं यहाँ पे इनका कंपनी का नाम या पासपोर्ट नंबर भी दे सकते हैं। यहाँ पे पासपोर्ट नंबर मैं यहाँ पे देता हूँ, पासपोर्ट नंबर कुछ भी है जो भी है बनाना है जल्दी, तो किसी का भी पासपोर्ट नंबर डाला और पासपोर्ट नंबर बनाने देने के बाद आपको यहाँ पे फिर कंपनी के नाम दे दिया। यहाँ पर त्रिपल सी एक कंपनी है, आप लोगों को शायद मालूम होगा। तो त्रिपल सी कंपनी किया यहाँ पे दुबई किया, ओके। तो उसके बाद ऊपर कुछ नंबरिंग दे सकते हैं, नंबर लिखा हुआ मोबाइल नंबर, लेकिन कोई भी नंबरिंग यहाँ पे दे सकते हैं ऊपर। तो नंबर ऊपर देते हैं, कुछ भी नंबर दे देते हैं यहाँ पे, ठीक है ना, एक दो तीन चार पाँच कुछ भी दे दें चलेगा। उसके बाद क्रिएट पे करना होगा क्लिक। दोस्तों जैसे क्रिएट पे क्लिक कीजिएगा तो आपके सामने एक क्यूआर कोड जनरेट हो जाएगा। इस क्यूआर कोड को आप कहीं भी अगर लगा देंगे, कोई भी बंदा अगर स्कैन करेगा तो जो मैं डिटेल्स यहाँ पे लिखा वही डिटेल्स शो करेगा। फॉर एग्जाम्पल के तौर पे मैं यहाँ से इसको स्क्रीनशॉट ले लिया, तो ये स्क्रीनशॉट यहाँ पे ले लिया, फिर इसी स्क्रीनशॉट को मैं हम स्कैन करते हैं। चलते हैं फिर स्कैन पे, स्कैन के बगल में ऑप्शन है यहाँ पे, स्कैन पे गया, फाइल पे गया, फाइल ओपन करेंगे। जो भी मैंने यहाँ से स्क्रीनशॉट लिया था इसको ओपन करते हैं यहाँ से, देखिए यहाँ पे आ चुका है, यहाँ से मैं ओपन कर रहा हूँ। तो दोस्तों ओपन करने के बाद ये स्कैन हो रहा है, यहाँ से ये प्रचार आ गया, इसको क्लोज करते हैं। उसके बाद आप लोग देख सकते हैं दोस्तों फाइनली जो मैंने यहाँ पे लिखा था सेम चीज़ यहाँ पे रिजल्ट पे शो कर रहा है। अगर आप भी इसको स्कैन करेंगे, अभी स्कैन करेंगे तो यही शो करेगा। तो आप लोग क्यूआर कोड और बार कोड पे मत जाना, ये क्यूआर कोड और बार कोड विद इन दो मिनट में ही बन जाता है। मैंने आपको बनाकर भी यहाँ पे दिखाया। तो अगर कोई भी अगर कंपनी का ऑफर लेटर आपको मिलता है तो दोस्तों सबसे पहले आपको अच्छे से वेरिफिकेशन करना है। अगर कंपनी का पूरा डिटेल्स भी अगर सही मिलता है तो कंपनी के पास आप ईमेल कीजिए, ओरिजिनल ईमेल आईडी खोजिए और ये ओरिजिनल ईमेल आईडी पे अपना जॉब ऑफर लेटर को सेंड कीजिए। वहाँ से आपको अच्छे से वेरिफिकेशन कर सकते हैं आप। जल्दीबाजी में अगर आप किसी भी एजेंट या किसी भी ऑफिस वाले को पैसा दे देंगे तो हो सकता है कि पैसा आपका फंस भी जाए। बहुत सारे ऐसे फ्रॉड का काम हो रहा है।
जल्दीबाजी में कोई भी काम मत कीजिएगा, कोई भी ऑफर लेटर मिल काम ले, आराम से काम ले। जल्दीबाजी में अगर करेंगे तो पैसा डूब भी सकता है। तो दोस्तों उम्मीद करते हैं मेरा वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। अगर अच्छा लगा तो प्लीज़ लाइक एंड सब्सक्राइब करना मत भूलना, क्योंकि मैं हमेशा ऐसा ही इन्फॉर्मेटिव वीडियो लेकर आता रहता हूँ। Thank you so much.